Hello friends, welcome back to another video. Guys आज की इस वीडियो खास करके उन्हीं लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो लोग जोमेटो ज्वाइन करना चाहते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जोमेटो जो है ना एक ऑर्डर में, एक सिंगल ऑर्डर में कितना पे करता है और किस तरह से पे करता है, क्या क्या चीज़ें इसमें ऐड होता है, उसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। तो गाइस आज इस वीडियो में जो शॉर्ट डिस्टेंस ऑर्डर होता है या फिर लॉन्ग डिस्टेंस ऑर्डर होता है, यानी कि आपको मिनिमम कितना मिलता है और मैक्सिमम एक ऑर्डर में आप कितने कमा सकते हैं, ये चीज़ें भी आज पूरा क्लियर करेंगे। तो चलिए गाइस आज का वीडियो शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे जोमेटो डिलीवरी ऐप ओपन कर लिया है। अभी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे आपको जो है एक सिंगल ऑर्डर में एक सिंगल ऑर्डर में आपको कितना मैक्सिमम और मिनिमम अर्निंग हो जाता है। तो पूरा डाउट यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं। तो इसको दिखाने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा पे आउट में। तो चलिए जाते हैं पे आउट के ऑप्शन पे। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं पे आउट में मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो अर्निंग है आज का वो है फाइव डबल फोर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रिप मैंने ग्यारह ट्रिप कंप्लीट किया है और यहाँ पे मैंने तेरह ऑर्डर कंप्लीट किया है। तेरह ऑर्डर में मेरा टोटल लॉग इन our जो है वो नाइन पॉइंट टू है, यानी हालांकि अर्निंग जो है वो बहुत ही कम हुआ है। खैर छोड़िए, मुझे जो करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ पे देखिए सी ट्रिप का एक ऑप्शन आ रहा है, इसमें मैं क्लिक करता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एक ऑर्डर में मुझे कितना रुपया मिला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला ऑर्डर यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है थर्टी नाइन रुपीज़ मुझे मिला है और यहाँ पे दूसरा ऑर्डर में मुझे मिला है forty six point seventy two, तीसरे ऑर्डर में मिला है मुझे ट्वेंटी फोर रुपीज़, उसके बाद यहाँ पे मिला है सिक्सटी वन रुपीज़। तो यहाँ पे एक चार मैंने आपको दिखा दिया है और भी आगे दिखाता हूँ। सो गाइस ये वाले स्क्रीन पे देखिए मैंने एक ऑर्डर में सेवेंटी थ्री रुपीज़ कमाया और दूसरे ऑर्डर में ट्वेंटी रुपीज़ कमाया, तीसरे में थर्टी फाइव रुपीज़ और चौथे में फिफ्टी रुपीज़। अब देखिए गाइस यहाँ पे जो मिनिमम सबसे कम जो है वो ट्वेंटी रुपीज़ मिला है। तो हमारे जोन में, हमारा जो जोन है उसमें हमारे हमको मिनिमम जो अमाउंट मिलता है वो मिलता है ट्वेंटी रुपीज़। अभी मैं आपको ये मिनिमम दिखाया है ना, अभी मैं आपको मैक्सिमम दिखाता हूँ। अब ये महीना के लिए यानी नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए यहाँ पे हाईएस्ट मैंने वन नाइन्टी एट रुपीज़ कमाया है। अब देखिए कभी कभार एक ऑर्डर में मैक्सिमम हमको कितना ट्वेंटी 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 मिलता है या फिर दो सौ चालीस भी मिल जाता है और कभी कभी इससे भी ज़्यादा मिलता है एक एक ऑर्डर में। डिपेंड करता है कि वो कितने लॉन्ग डिस्टेंस का ऑर्डर है और वहाँ पे कौन सी डे है। डे यानी यहाँ पे देखिए एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ ताकि आप लोगों का पूरा डाउट जो है वो ख़त्म हो जाए। अब देखिए यहाँ पे जो मुझे वन नाइन्टी एट रुपीज़ मिला है ना, वो अगर मंडे को था, मंडे को होता तो मुझे और थोड़ा कम मिलता शायद, या फिर मान लीजिए अगर वो संडे को होता तो मुझे और थोड़ा ज़्यादा मिलता है। तो यहाँ पे देखिए Sunday Saturday Friday Saturday Sunday थोड़ा अमाउंट ज़्यादा मिलता है।
अभी मैं आपको बताता हूँ जो मैंने ट्वेंटी रुपीज़ आपको दिखाया था ना, ट्वेंटी रुपीज़ उसका पिकअप डिस्टेंस कितना था वो मैं दिखाता हूँ और ड्रॉप डिस्टेंस कितना कितना था वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब गाइस ये वाला आ गया ट्वेंटी रुपीज़ वाला ऑर्डर, इसमें मैं क्लिक करता हूँ। अब देखिए जैसे मैंने क्लिक किया है कुछ इस तरह से मुझे दिखाई दिया है। यहाँ पे देखिए टोटल अर्निंग जो है वो ट्वेंटी रुपीज़ का है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऑर्डर पे, ऑर्डर पे यहाँ पे मुझे मिला है अठारह रुपीज़ यानी eighteen point seventy five seventy nine rupees और यहाँ पे मिनिमम बेस पे मुझे मिला है one point twenty one rupees. तो ये दोनों मिला के हो गया मेरा ट्वेंटी रुपीज़। अब हम देखते हैं कि पिकअप और ड्रॉप डिस्टेंस कितना है। इसको देखने के लिए यहाँ पे एक एरो मिलता है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो गाइस ये वाले स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एक ऑप्शन डिस्टेंस ट्रैवल, यानी इसका जो पिकअप था ना, पिकअप यहाँ पे पिकअप लिखा हुआ है, यहाँ पे ड्रॉप लिखा हुआ है। अब इसका जो पिकअप डिस्टेंस था वो था one point two eight kilometre, one point two eight kilometre. और ड्रॉप कितना था, ड्रॉप था यहाँ पे देखिए ट्रैवल डिस्टेंस, यहाँ पे देखिए zero point five four kilometre. तो यहाँ पे मुझे zero point five four kilometre travel करना पड़ा और मेरा पिकअप जो था वो वन पॉइंट टू एट था। तो इस यहाँ पे इस इसके हिसाब से मुझे कितना मिला, ट्वेंटी रुपीज़ मिला है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने मैक्सिमम वन नाइन्टी एट का दिखाया था उसका पिकअप और ड्रॉप डिस्टेंस कितना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आ गया हम उसी स्क्रीन पे, यहाँ पे देखिए वन नाइन्टी एट लिखा हुआ है, ये जो हाईएस्ट अर्निंग है। तो इसका डिटेल देखने के लिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए गाइस यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ डिस्टेंस ट्रैवल कितना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिकअप लिखा लिखा हुआ है ना, पिकअप डिस्टेंस कितना था मेरा, यहाँ पे देखिए डिस्टेंस ट्रैवल पिकअप डिस्टेंस था मेरा थ्री पॉइंट ट्वेंटी थ्री। यहाँ पे देखिए तीन किलोमीटर से भी ज़्यादा जो है वो मुझे मिला पिकअप डिस्टेंस। तो इतना किलोमीटर के दूर में था और उसके बाद मैंने रेस्टोरेंट पे गया और ये ऑर्डर पिक किया है। पिक करने के बाद मेरा यहाँ पे आता है ड्रॉप डिस्टेंस। अब देखिए ड्रॉप डिस्टेंस कितना है, यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्टेंस ट्रैवल। तो डिस्टेंस ट्रैवल यहाँ पे आप देख सकते हैं sixteen point fifty six kilometre, यानी सोलह पॉइंट फिफ्टी सिक्स किलोमीटर मैंने ट्रैवल किया। ये मतलब ये तो है वो पिकअप नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ रेस्टोरेंट से कस्टमर के डिस्टेंस तक का। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, मान लीजिए यहाँ पे रेस्टोरेंट है और रेस्टोरेंट से मैंने पिकअप किया और पिकअप करके कस्टमर के लोकेशन पे गया, तो इसका इसका जो डिस्टेंस है वो है sixteen point fifty six kilometre. अगर हम रफली अगर कैलकुलेट करें तो यहाँ पे मिल गया आपको सोलह और यहाँ पे मिल गया आपको तीन, तो सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस किलोमीटर यहाँ पे हो गया। उन्नीस किलोमीटर के साथ आप और एक किलोमीटर जोड़ दीजिए, लाइक यहाँ पे फिफ्टी सिक्स आ रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री, तो मान लीजिए आपको उन्नीस किलोमीटर, तो उन्नीस किलोमीटर मैंने ट्रैवल किया, तब जाके मेरे को मिला कितना, वन नाइन्टी एट रुपीज़। अब देखिए वन नाइन्टी एट रुपीज़ के साथ क्या चीज़ें ऐड हुआ है वो मैं आपको दिखाता हूँ।
अब गाइस ये वाले स्क्रीन पे देखिए, यहाँ पे तो लिखा हुआ है one ninety eight point fifty three rupees और यहाँ पे देखिए ऑर्डर पे ऑर्डर पे मुझे कितना मिला है, यहाँ पे one fifty point seventy three, जो एक्चुअल ऑर्डर पे मुझे इतना मिला है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लॉन्ग डिस्टेंस रिटर्न पे, लॉन्ग डिस्टेंस अगर आप लेके जाते हैं तो उसमें रिटर्न पे मिलते हैं। और मैं बताना चाहूँगा ये लॉन्ग डिस्टेंस रिटर्न पे क्या है, उसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है जिसका लिंक मैं डाल दूंगा आई बटन में, वहां से जाके आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। और यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस रिटर्न पे हमको मिला है forty seven rupees, forty seven point eighty rupees. तो ये कुल मिला के मेरा हो गया one ninety eight point fifty three rupees, जो कि मेरा हाईएस्ट इस महीने का हाईएस्ट एक ऑर्डर में मुझे इतना रुपीज़ मिला है। सो गाइज I hope आपको समझ में आ गया होगा। मैंने दोनों चीज़ें आपको दिखा दिया है कि आप जो है मिनिमम और मैक्सिमम कितना अर्निंग कर सकते हैं, वो भी एक सिंगल ऑर्डर में। सो गाइज आज का इन्फॉर्मेशन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद।